Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about entrance bridge of Executive District one, जिसमें बैलेटिंग हो चुकी है बट वहाँ तक प्रॉपर एक्सेस नहीं है। इस ब्रिज के बनने के बाद, ये वीडियो इस ब्रिज के हवाले से है कि जिस ब्रिज से कनेक्टिविटी डायरेक्ट पॉसिबल हो सकेगी एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी में और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी से एडजेसेंट जितने भी ब्लॉक हैं, क्योंकि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी से बिल्कुल आगे एडजेसेंट ई और बी ब्लॉक के दरमियान एक रिंग रोड बन रहा है जिसकी विड्थ है एक सौ अस्सी फीट और इस मेन बुलेवर्ड की टोटल विड्थ है तीन सौ फीट, जिसमें एक सौ अस्सी फीट का कारपेटेड रोड होगा, बाकी लीनियर पार्क्स होंगे। तो इसकी कनेक्टिविटी के बाद एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को एक बहुत अच्छा एडवांटेज मिल जाएगा। For the time being executive block में डिमांड जो है comparison to overseas one and overseas prime as well थोड़ी सी कम है। रीज़न उसकी ये कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक तक एज सच लोगों की डायरेक्ट एक्सेस नहीं है। जब वो डायरेक्ट एक्सेस मिलेगी तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की डिमांड भी काफ़ी ज़्यादा पीक करेगी, जैसे ओवरसीज़ वन की डिमांड ने पीक किया है। और इसकी एक बड़ी रीज़न जो मुझे समझ आती है वो ये कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक वन की लैंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड लैंड है। अगर आप इस ब्रिज की सराउंडिंग में जो आपको लैंड नज़र आ रही होगी, जो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के ऑपोजिट साइड पे जहाँ ब्रिज बन रहे हैं, इसके सिल रिवर के राइट साइड पे भी देखें, ये अभी ये ड्रोन जो मैं फ्लाई कर रहा हूँ ये गोल्फ कोर्स के ऊपर से फ्लाई कर रहा हूँ, तो इसके राइट साइड पर भी देखें या जिस तरह भी आप नज़र दौड़ाएँ तो आपको एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड लैंड नज़र आती है। तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा एडवांटेज मिलेगा क्योंकि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक से एक अच्छी स्काई लाइन नज़र आएगी पूरे स्मार्ट सिटी की। और सबसे बड़ी बात है कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक जिस तरह ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक है जो गोल्फ कोर्स से एडजेसेंट है, इसी तरह एग्जीक्यूटिव ब्लॉक भी गोल्फ कोर्स से एडजेसेंट है। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक का specifically sector B, sector B का मैंने जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि जैसे ओवरसीज़ प्राइम है वहाँ पे सबसे छोटा प्लॉट था सात मरला का बत्तीस लाख तीस हज़ार का, और यहाँ पे जो सबसे छोटा प्लॉट है वो पाँच मरले का प्लॉट इनिशियल रेट्स पे लोगों ने यहाँ पे सेवनटीन लाख के प्लॉट भी ख़रीदे हैं। तो जिन लोगों ने सेवनटीन लाख के प्लॉट खरीदे थे, बैलेटिंग के बाद उनके प्लॉट का इवन पोजेशन भी आ गया है। उन लोगों को सबसे ज़्यादा इस ब्रिज का एडवांटेज मिलेगा क्योंकि उन प्लॉट्स की प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाइक करेंगी। उनकी हाइक करने की, उन प्राइसेस की हाइक करने की एक दूसरी रीज़न जो मुझे समझ आती है वो ये है कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक तक अभी एक्सेस नहीं है। तो डिमांड और सप्लाई का सिंपल सा रूल है, जो चीज़ दिखती है वो बिकती है, जो चीज़ नहीं दिखती वो नहीं बिकती। तो सिंपल सी बात है कि जब एग्जीक्यूटिव ब्लॉक तक इवन दो बैलेटिंग के बावजूद यहाँ पर एग्जीक्यूटिव ब्लॉक तक जब प्रॉपर एक्सेस नहीं है तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की डिमांड मार्केट में उस तरह से क्रिएट नहीं हो पाती। जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसमें डिमांड कंसिस्टेंट है, मेंटेन्ड है। उसकी रीज़न जो सिंपल सी मुझे समझ आती है वो ये है कि ओवरसीज़ ब्लॉक में ईजी एक्सेस पॉसिबल है, यानी जो भी इंडिविजुअल स्मार्ट सिटी में जहाँ से भी एंटर होगा, जहाँ से भी एंटर होगा स्मार्ट सिटी विजिट करेगा, अल्टीमेटली वो ओवरसीज़ वन ब्लॉक सी में निकलेगा क्योंकि और कोई रास्ता, कोई एक्सेस पॉसिबल नहीं किसी और डिस्ट्रिक्ट तक जाने की। तो जब यहाँ पे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में ये ब्रिज का काम मुकम्मल होगा तो उसके बाद एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की डिमांड भी उसी तरह हाइक करेगी जैसे ओवरसीज़ वन की डिमांड ने हाइक किया था। इस वक्त बैकग्राउंड में आपको executive block one block executive district one block B में जो बनने वाला वाटर हेड टैंक है, प्लस उसके साथ जो एडजेसेंट स्ट्रीट्स हैं या लेन्स हैं, जिसमें street one two three four और लेन्स में बात की जाए तो lane five four three two, इन लेन्स पे अभी डेवलपमेंट का स्टेटस आपको बैकग्राउंड में नज़र भी आ रहा होगा। और नीचे आपको कुछ स्लैब्स पड़ी हुई नज़र आ रही होंगी और इसके साथ जो कॉलम्स और बीम्स हैं इस ब्रिज के, इस ब्रिज की जो एक्यूरेट मुझे अभी लेंथ नहीं पता, जिस तरह four hundred fifty feet running length थी जो पिछला सिल रिवर का ब्रिज बना था, लेकिन इस ब्रिज की खास बात यह कि इस वो दूसरा जो ब्रिज बना था उसकी विड्थ थी वन ट्वेंटी फीट, इस ब्रिज की जो विड्थ है वो डबल रोड था दोनों साइड पे, इस ब्रिज की विड्थ है वन एटी फीट। तो ये वाला जो ब्रिज होगा एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की कनेक्टिविटी के लिए प्लस गोल्फ कोर्स की कनेक्टिविटी के लिए, ये वाला जो ब्रिज है ये ज़्यादा वाइड ओपन होगा। So viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे नंबर पर डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं plus nine two three four five double nine double nine double eight one. Video अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।